दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री में इन दिनों khesari lal yadav का जलवा खूब देखने को मिल रहा है। अभी हाल में इनकी फिल्म संघर्ष टू ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता हासिल की थी और अब वो नई फिल्म RAJARAM लेकर आ रहे हैं। वीडियो काफी मजेदार होने वाला है, तो आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आपको बता दूं कि इस फिल्म की पहली झलक दशहरा के अवसर पर अयोध्या में देखने को मिला है, जिसमें khesari lal yadav प्रभु श्री राम के रूप में धनुष और बाण धारण किए हुए हैं। साथ ही उनके साथ भोजपुरी के धमाकेदार डेब्यू करने वाले राहुल शर्मा लक्ष्मण की भूमिका में नजर आए थे, जिसमें मां जानकी भी थी। सभी रथ पर सवार होकर निकले थे, जिसको देखकर दर्शक भावुक हो चुके थे। दोस्तों, आपको बता दूं कि इसी भावुक अवतार को देखकर पराग पाटिल ने अपनी फिल्म RAJARAM की शूटिंग शुरू कर दी है, जो बेहद ही खास होने वाली है। दोस्तों, इस फिल्म को लेकर khesari lal yadav ने कहा कि फिल्म RAJARAM मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की कहानी पर आधारित है। मैं अपने आप को भाग्यशाली मानता हूं कि मुझे भगवान श्री राम के किरदार में जीने का मौका मिला। इसके लिए मैं पराग पाटिल और टेक्नीशियन फिल्म फैक्ट्री को धन्यवाद देता हूं कि वो हमारी भाषा भोजपुरी में भगवान श्री राम को बड़े स्क्रीन पर लेकर आ रहे हैं। दोस्तों, इसके अलावा khesari lal yadav ने कहा कि RAJARAM फिल्म की कास्ट बेहद ही अच्छा है, जिसकी हमने शूटिंग शुरू कर दी है और मैं विश्वास दिलाता हूं कि ये फिल्म संघर्ष टू फिल्म की तरह बेहतर होगी, क्योंकि हम लोग इस फिल्म के लिए और ज्यादा मेहनत करेंगे। दोस्तों, इस फिल्म की निर्देशक पराग पाटिल है तथा म्यूजिक का काम कृष्णा बेदर्दी ने संभाल रखा है। दोस्तों, वहीं इस फिल्म की स्टार कास्ट की हम बात करें तो khesari लाल के साथ साथ राहुल शर्मा, सोनिका गौड़ा और सपना चौहान है। दोस्तों, श्री राम जी के किरदार में khesari लाल कैसा लग रहे हैं कमेंट में जरूर बताना।